Hello everyone, welcome back to my channel. And आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ grooming tips and self care tips जो आपके एवरीडे लुक को और भी ज़्यादा attractive दिखा सकता है। अगर आप University जाते हो, college जाते हो या फिर ऑफिस जाते हो तो ये सभी गर्ल्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और अगर आप डेली के कुछ टेन टू फिफ्टीन मिनट निकाल लेते हो ना, तो ये टिप्स फॉलो करके आप और भी ज़्यादा attractive एंड ब्यूटीफुल लग सकते हो। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। So tip number one, be consistent with your skin care routine. अगर आपका कोई भी skin care routine नहीं है, आप फॉलो नहीं करते हो, तो वो आज से शुरू कर दो। एंड आपको अपने skin care routine के साथ कंसिस्टेंट रहना है, वरना आपको skin care routine के कोई भी बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। सो स्किन केयर का फर्स्ट स्टेप होता है फेस वॉश। अगर आप अभी कोई फेस वॉश यूज़ करते हैं एंड वो आपकी स्किन को सूट करता है तो आप उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। बट अगर अभी आप कोई भी फेस वॉश नहीं यूज़ करते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ये मामाअर्थ का फेस वॉश भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप कोई सेफर साइड में जाना चाहते हैं, अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है या फिर आपको कुछ सूट नहीं करता है स्किन में, तो आप सिंपल का फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं। पिक्चर में लगा दूँगी, आप देख लीजिएगा। ये फेस वॉश काफ़ी अच्छा है। अगर आप teenager हैं या बिगिनर्स हैं तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इवन अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बहुत जेंटली ये स्किन को क्लीन करता है। सेकेंड स्टेप होता है हमारा मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र हमारे स्किन में हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है। अगर आपके स्किन में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस या डलनेस रहती है तो आप मॉइस्चराइज़र बिल्कुल भी स्किप मत करो। इवन ऑयली स्किन वालों को भी कभी भी मॉइस्चराइज़र स्किप नहीं करना है। हर स्किन टाइप वालों को मॉइस्चराइज़र लगाना है, बट आपको अपनी स्किन टाइप के हिसाब से मॉइस्चराइज़र लगाना है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप कोई भी निविया का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो या पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो अफोर्डेबल साइड में। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो ये आप पॉन्ड्स का सुपर लाइट जेल यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा तो आप एलोवेरा भी ट्राई कर सकते हैं। एलोवेरा भी काफ़ी लाइट वेटेड होता है, तो ऑयली स्किन वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। उसके अलावा काफ़ी सारे लाइट वेटेड मॉइस्चराइज़र और जेल्स आते हैं, तो आप उनमें से भी कोई ट्राई कर सकते हैं। देन आता है हमारे स्किन केयर का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि है सनस्क्रीन। आपको सनस्क्रीन बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है, फिर चाहे वो समर्स हो फिर चाहे वो विंटर्स हो। अगर आप घर पे हो या घर से बाहर हो तो भी आपको सनस्क्रीन लगाना है। सनस्क्रीन लगाना कंपलसरी है। अगर आप सारे स्किन केयर के स्टेप्स फॉलो करते हो, सनस्क्रीन नहीं लगाते तो ट्रस्ट में आपके स्किन केयर करने का कोई मतलब नहीं है अगर आप सनस्क्रीन नहीं लगाते तो। इसीलिए अगर सनस्क्रीन नहीं लगाते तो अभी से सनस्क्रीन लगाना शुरू कर दो। यहाँ पे मेरे पास है द डर्माको की one percent hyaluronic sunscreen aqua gel. काफ़ी अच्छी सनस्क्रीन है, एस पी एफ फिफ्टी है एंड ये स्किन में बिल्कुल भी वाइट कास्ट नहीं देती। उसी के साथ साथ इसमें vitamin E and hyaluronic acid है। हाइलुरोनिक एसिड हमारी स्किन को हाइड्रेट रखता है एंड विटामिन ई हमारी स्किन को ब्राइटन अप करता है। तो अगर आप ये सनस्क्रीन परचेज़ करना चाहते हो तो आप ये सनस्क्रीन भी ले सकते हो, काफ़ी अच्छी सनस्क्रीन है। देन है फोर्थ स्टेप सीरम। ये स्टेप टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको प्रॉब्लम है स्किन में, पिगमेंटेशन है या फिर डार्क स्पॉट है, देन आप सीरम अप्लाई करें, वरना आप स्किप कर दें। यहाँ पर मेरे पास है two percent kojic acid face serum. अगर आपको स्किन में पिगमेंटेशन है, डिस्कलरेशन है या फिर बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट है, पिंपल्स के मार्क्स हैं, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। बट अगर आपकी स्किन में पिंपल्स है या फिर आपकी स्किन डल, डिहाइड्रेटेड रहती है तो आपको अपने स्किन कंसर्न के हिसाब से ही सीरम परचेज़ करना है। सेकेंड टिप है remove your unwanted hair. Hair आना बहुत कॉमन चीज़ है, बट उन्हें रिमूव करना उतना ही इंपॉर्टेंट है। बहुत से लोगों को लगता है फेशियल रेजर यूज़ करने से हेयर्स होते हैं वो बहुत थिक आते हैं या फिर बहुत फास्ट आते हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, ये एक मिथ है। एंड रेजर यूज़ करने से पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि इंस्टेंट ग्लो आता है, आपकी स्किन जो होती है वो पूरी तरह से क्लियर हो चुकी होती है एंड काफ़ी ज़्यादा क्लीन भी लगती है। तो अगर आप रेज़र यूज़ नहीं करना चाहते तो आप थ्रेडिंग कर सकते हैं, बट कुछ लोग थ्रेडिंग यूज़ नहीं करते क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा पेनफुल है। रेज़र बिल्कुल भी पेनफुल नहीं है, आपको बिल्कुल भी पेन नहीं होगा। तो रेज़र आपको यूज़ कैसे करना है, सबसे पहले आपको अपने फेस में एलोवेरा जेल की थिक लेयर लगा लेना है। उससे होगा क्या, एलोवेरा जेल लगाने के बाद आपकी स्किन में कोई भी कट नहीं लगेगा एंड फेशियल रेज़र काफ़ी ईजिली रिमूव हो जाएंगे। एंड गाइज आपको 45 डिग्री एंगल पे ही रेज़र यूज़ करना है, बिल्कुल भी आपको रश में नहीं करना है, बहुत धीरे धीरे आप यूज़ करिएगा जिससे कि आपके फेस में कोई कट ना लगे। एंड इसी से आप इजीली अपने स्किन के सभी अनवांटेड हेयर रिमूव कर सकते हैं। फेस शेव कर लेने के बाद आपको फेस में अपने मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाना है जिससे आपके फेस में कोई भी इरिटेशन ना हो। नेक्स्ट स्टेप है do minimal makeup. आप जितना ही कम makeup करेंगे वो देखने में उतना ही नेचुरल लगेगा एंड आपकी स्किन भी डैमेज नहीं होगी। सो लेट्स सी कि कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हमें चाहिए। तो सबसे पहला प्रोडक्ट है हमारा कंसीलर। कंसीलर ऑप्शनल है, जिन्हें थोड़ी सी कवरेज की ज़रूरत है या फिर आपको स्पॉट्स हैं स्किन में या फिर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम है स्किन में जिससे कि आपको कवरेज चाहिए, तो आप कंसीलर यूज़ कर सकते हैं अपने सिर्फ डार्क स्पॉट पे या फिर पिंपल्स पर उन्हें हाइड करने के लिए। नेक्स्ट makeup प्रोडक्ट है ब्लश। अगर आप टिंट यूज़ करना चाहते हैं आप टिंट भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप पाउडर ब्लश यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको ये एन वाई बे का ब्लश सजेस्ट करूँगी, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एंड पिगमेंटेड है। ब्लश यूज़ करने से फेस में बहुत क्यूट लुक आता है।
एंड विदाउट ब्लश तो makeup ही इनकम्प्लीट है, तो आप मिनिमल makeup में ब्लश ज़रूर अप्लाई करें। ये ब्लश काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अगर आप fair to medium skin tone के हो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा ये शेड, पिंक शेड है इसका। बट अगर आप ब्राउन स्किन टोन के हो तो इसमें ऑलरेडी काफ़ी सारे शेड्स हैं, तो आप उनमें से परचेज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट makeup प्रोडक्ट है आईब्रो पेंसिल। हम इतना makeup कर लेते हैं बट आईब्रोज़ पे ध्यान ही नहीं देते, जिससे बहुत ज़्यादा रफ लुक आता है। आईब्रोज़ कर लेने से वैसे ही हमारा फेस काफ़ी ज़्यादा नीट लगने लगता है। यहाँ पे मेरे पास है एन वाई बे की आईब्रो पेंसिल। इसका शेड ब्लैक है, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप हमेशा ब्राउन आईब्रो पेंसिल यूज़ करें एंड बहुत ज़्यादा फिल ना करें जिससे अननेचुरल लुक आए। नेक्स्ट makeup प्रोडक्ट है हमारे पास मस्कारा। सिर्फ मस्कारा लगा लेने से ही आईलैशेस इतनी ज़्यादा अच्छी लगती हैं एंड उसी से ही पूरी लुक इन्हांस हो जाती है। यहाँ पे मेरे पास है मेबेलिन का कोलोसल मस्कारा। काफ़ी ज़्यादा अच्छा मस्कारा है। वैसे मेबेलिन के सारे ही मस्कारे काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, बट ये वाला मेरा पर्सनली फेवरेट है एंड इससे आईलैशेस को काफ़ी ज़्यादा अच्छा वॉल्यूम मिलता है एंड लैशेस काफ़ी ज़्यादा लेंदी लगती हैं एंड बिल्कुल भी क्लम्पी नहीं करता। तो ये वाला मस्कारा आप ज़रूर परचेज़ करें।
नेक्स्ट makeup प्रोडक्ट है हमारा लिपस्टिक। विदाउट लिपस्टिक तो वैसे ही लुक इनकम्प्लीट लगता है, तो आपको कोई ऐसा लिपस्टिक सेलेक्ट करना चाहिए जो आपके हर एक लुक के साथ चला जाए एंड आप उसको एवरी डे वेयर कर सको और बिल्कुल भी ओवर ना लगे। तो उसके लिए ये ब्लू हेवन का लिपस्टिक बिल्कुल परफेक्ट है, हर एक स्किन टोन के ऊपर जाएगा एंड काफ़ी ज़्यादा सुंदर शेड है इसका, एकदम न्यूड शेड है। इसका प्राइस है one thirty five rupees and इसका शेड मैं मेंशन कर दूंगी।
और डिस्काउंट पे ये आपको ईजिली हंड्रेड के अराउंड मिल जाएगी। अगर आप ऑफिस जाते हो तो या फिर University जाते हो तो ये शेड बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल भी ओवर नहीं लगता।
नेक्स्ट टिप है आपको अपने नेल्स की केयर करनी चाहिए। अगर वो क्लीन नहीं होंगे तो अनहाइजीनिक लगते हैं एंड देखने में भी अच्छे नहीं लगते। तो आपको अपने नेल्स की केयर करनी कैसे है, आपको अपने नेल्स को क्लीन रखना है, उनके क्यूटिकल्स को क्लीन रखना है एंड आपको अपने नेल्स की लेंथ उतनी ही रखनी है जितने कि आप केयर कर पाओ। उसके बाद आपको जो भी नेल पॉलिश पसंद है, नेल पेंट पसंद है, वो शेड आपको अप्लाई कर लेना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे आपको कुछ न्यूड शेड सजेस्ट कर रही हूँ। अगर आप स्टूडेंट हो, college जाते हो या फिर ऑफिस भी जाते हो तो भी ये शेड्स काफ़ी अच्छे लगते हैं, बिल्कुल भी ओवर नहीं लगते। आप इसको हर एक ड्रेस, हर एक आउटफिट के साथ इसको अप्लाई कर सकते हो।
लास्ट टिप है वेयर मिनिमल ज्वेलरी। अगर आप हाउस वाइफ हो, college जाते हो या फिर आप ऑफिस जाते हो तो आपको मिनिमल ज्वेलरी पहनना है जो कि बहुत ज़्यादा ओवर ना लगे। एंड ज्वेलरी पहनने से हमारा जो ओवरऑल लुक होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा इन्हांस हो जाता है। अगर आपको ब्रेसलेट्स पहनना पसंद है तो आप इस तरीके
ब्रेसलेट्स पहन सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा देखने में डिसेंट लगते हैं।
और नेक पे आप इस तरीके के लॉकेट्स पहन सकते हो जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है एंड आपको ये ईजिली किसी भी लोकल मार्केट में या फिर मीशो में तो काफ़ी ज़्यादा affordable प्राइस में आपको ये मिल जाएंगे।
अगर आपको ब्रेसलेट्स पहनना पसंद नहीं है तो आप वॉच में इन्वेस्ट कर सकते हैं एंड वॉच के आपको कलर्स ऐसे सेलेक्ट करने हैं जो आपके ऑलमोस्ट हर आउटफिट के साथ चले जाएं, जैसे कि वाइट हो गया, ब्लैक हो गया, न्यूड हो गया, ब्राउन हो गया। इस तरह के कलर्स में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपकी ये ऑलमोस्ट सभी आउटफिट के साथ अच्छी लगती है।
सो गाइज यही था आज का वीडियो। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा एंड हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल पे काफ़ी सारे स्किन केयर से रिलेटेड वीडियोज़ हैं तो उन्हें भी चेक कर लेना। इसी तरह के कंटेंट देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।